वारत के पांच ऐसे मंदिर जहां राक्षस पूजे जाते हैं कानपूर के शिवला इलाके में 125 वर्षी दशानन मंदिर रावन को समर्पित है इस मंदिर के निर्माण के पीछे का मकसद ये था कि रावन एक ज्यानी विद्वान था और भगवान शिव का सबसे बड़ा भग इसलिए मंदिर का निर्माण इस जिले के शिवला इलाके में भगवान शिव मंदिर के परीसर में किया गया था नम्बर 2 शक्नी मंदिर यह हम सब जानते हैं कि जिसकी वज़े से महावारत में पांडवों का वनवास हुआ था वैः शक्नी ही थे और अपनी नकरात्मक प्रवित्ती के कारण ही शक्नी राक्षस में गिने जाते हैं शकनी का ये मंदिर कुलम जिले में केरला में सित्य और एक काफी प्राचीन मंदिर है उत्रप्रदेश के गोकुल में पूतना का मंदिर है जिसने कृष्ण को दूद पिला कर मारने का प्रयास किया था इस मंदिर परीसर में पूतना की कृष्ण भगवान को दूत पिलाते हुई लेटी हुई प्रतिमा है इस मंदिर की माननेता है कि मारने के उद्देश्य से ही सही लेकिन पूतना ने मा के रूप में श्री कृष्ण भगवान को दूत पिलाया था नमबर चार अही रावन मंदिर अही रावन रावन का भाई था ये मंदिर उत्रप्रदेश के जहासी शहर में पंच कुईया इलाके में स्थित है ये लगबग 300 साल पुराना मंदिर है इस मंदिर में हनुआन जिक के साथ अही रावन और उसका भाई मही रावन की भी पूजा की जाती है नमबर पांच दुर्योधन मंदिर दुर्योधन का मंदिर शकुनी मंदिर के पास ही स्थित है इस मंदिर को मलंदा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है पूजा के दोरान इस मंदिर में सुपारी, अरक और लाल कपड़े चड़ाए जाते हैं